लखनव दिल्ली हाइवे पर कोहरे के कारण यूपी रोडवेज की बस डिवाइडर से टकरा गई हादसे में 12 यात्री घायल हो गए यूपी रोडवेज की बस लखनव से बरेली जा रही थी बरेली जनपद में फरीदपुर टोल प्लाजा के पास हादसा हुआ पुलिस और रहगीरों ने काफी मशक्कत के बाद बस में फसे घायल लोगों को बाहर निकाला और अस्पताल भिजवाया हादसा सुभै करीब 7 बजे हुआ यूपी रोडवेज की बस गुरुवार रात लखनव से बरेली के लिए चली थी कोहरा अधिक होने की वजह से बस की रफतार काफी कम थी चालक को आगे का रास्ता साफ नहीं दिखाई दे रहा था बरेली डीपो की यह बस जैसे ही फरीदपुर टोल प्लाजा के पास पहुँची अचानक बस डिवाइडर से टकरा गई बस के डिवाइडर से टकराते ही यात्रियों में चीख पुकार मच गई तोल प्लाजा के करमचारी और वहां मौझूद पुलिस के जवान मौके पर प थी बस में सवार अन्य यात्रियों को दूसरी बस से उनके गंतव्य के लिए रवाना कर दिया गया शूलो बदला वाना